एक दिन एक गधा सड़क पर चल रहा था और उसने कपड़े का एक बंडल देखा। जब उसने बंडल खोला तो उसमें एक बाघ की खाल पाकर वह हैरान रह गया। गधा बहुत खुश हुआ और उसने खुद को बाघ की खाल से ढक लिया। आह, यह बहुत अच्छा है। यह देखने के लिए कि मैं अब कैसी दिखती हूँ, गधा पास के एक तालाब में गया और अपने प्रतिबिंब को देखा। अब मैं शेर बन गया हूँ, अब मैं उन सब का मजाक उड़ाऊंगा जो मेरा मजाक उड़ाते थे। गधा भारी कदमों से जंगल में घुस गया। शेर यानी गधे को सबसे पहले जिस जानवर ने देखा वो था हिरन, श श सिंह। हिरन कांप गया और डर के मारे पेड़ों की तरफ भाग गया। कितना मजा, गधे ने अपनी सफलता से खुश होकर कहा। इस बीच मैंने देखा कि लोमड़ियां आ रही थीं। शेर को देखते ही वह डर से कांपने लगा। शेर साहब, आप बहुत सम्माननीय और उच्च पद और एक अच्छे जानवर हैं, कृपया मुझे मत खाओ। लोमड़ी गधे के पैरों पर गिर पड़ी और अपनी जान की भीख मांगने लगी। देखते ही देखते पूरे जंगल में कोहराम मच गया कि जंगल में एक बाघ आ गया है। बंदर डर के मारे एक पेड़ से दूसरे पेड़ की ओर भागने लगे, खरगोश अपनी बूर में छिपने लगे। क्या मजा है, अब मैं उन्हें शेर की तरह दहाड़ कर डराता हूँ, गधे ने खुद से कहा, और फिर शेर की तरह दहाड़ता है। लेकिन उसकी दहाड़ की आवाज अलग थी। उद्धरण चिन्ह। यह आवाज सुनकर सभी जानवर बाहर आ गए। उन्हें गधे की उत्पत्ति का पता लगाने में देर नहीं लगी कि यह वास्तव में एक गधा है जो बाघ की खाल में आया है। सभी जानवर आए और गधे से कहा कि मत पूछो कि उसे क्या हुआ। उसके बाद गधे ने पश्चाताप किया कि वह अब जंगल के जानवरों को परेशान नहीं करेगा। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि वह कितना भी मूर्ख क्यों न हो, उसकी मूर्खता उसके भाषण से ही जानी जाती है।